जैन आगम के अनुसार क्या है उचित और क्या है अनुचित, क्यों होता है हमारे कर्मों का प्रतिकूल प्रभाव, हमारा गलत आचरण क्यों बनता है हमारी सुख शांति में बाधक। जीवन के गूढ़ प्रश्नों और धार्मिक जिज्ञासाओं के सरल समाधान के लिए देखिए परम पूज्य तीर्थ रक्षक शिरोमणि वात्सल्य मूर्ति राष्ट्र संत आचार्य श्री 108 Viharsh Sagar Ji Maharaj के जिनवाणी चैनल पर प्रतिदिन रात्रि आठ बज के बीस मिनट पर प्रसारित होने वाले मंगल प्रवचन एवं प्रत्येक शनिवार और रविवार को प्रसारित होने वाला विशेष कार्यक्रम आखिर ऐसा क्यों। यदि आपके भी मन में कोई प्रश्न है, किसी भी प्रकार की जिज्ञासा है, तो आप भी कार्यक्रम के दौरान टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होने वाले हमारे नंबर nine eight one eight double six three seven six five पर हमें व्हाट्सएप करें या अपनी जिज्ञासा एवं प्रश्न को हमारे पास टाइप करके भेजें। पूज्य आचार्य श्री जी द्वारा आपका मार्गदर्शन अवश्य किया जाएगा।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं दिगंबर जैन समाज, सामाजिक संसद इंदौर, कीर्ति स्तंभ, Digambar Jain social group federation Indore region, Shri Digambar Jain Panch Lashkari Goth trust, Modi ji की नसिया, बड़ा गणपति, इंदौर।
प्राचीन श्री अग्रवाल दिगंबर जैन पंचायत रजिस्टर्ड धर्मपुरा दिल्ली। महामंत्री श्री विजेंद्र जैन, कोषाध्यक्ष श्री शेखर जैन, प्रधान श्री चक्रेश जैन, सचिव श्री नीरज जैन, मंदिर मैनेजर श्री पुनीत जैन।
कोई बचा सकता। जब आपका बेटा, जब आपकी बेटी या जब आपकी बहू पूछे क्या जरूरत है महाराज के प्रवचन सुनने की, क्या जरूरत है महाराज के पास जाने की, तो बोल देना कि बेटा प्रवचन सुनने से जो संक्लेशता का कीड़ा है वो हमारे मन पर राज नहीं कर पाएगा। महाराज के प्रवचन वो छिड़काव है जिससे कीड़े मर जाते हैं। कौन से कीड़े मर जाते हैं? वो वाले कीड़े चलने फिरने वाले नहीं, संक्लेशता का कीड़ा मर जाता है उनके प्रवचन से। क्यों? प्रभु की वाणी अज्ञानता को हरती है, अज्ञानता को, अज्ञान को हर लेती है। जब अज्ञान को हरेगी तभी तो ज्ञान होगा, बिना उसके ज्ञान कैसे हो जाएगा? तो इसलिए उस अज्ञानता को हरने के लिए गुरु के मुख से ज्ञान चाहिए। तो गुरु क्या करते हैं, तुम रियलाइज कराते हैं कि देखो तुम सही हो कि गलत, आप ही बताओ सही हो कि गलत। सही हो तो देख लो, गलत हो तो देख लो, बताओ क्या चाहते हो। आप सोचो, आज हम पैसा तो कमा के बड़े हो गए, मकान से बड़े हो गए, गाड़ी से बड़े हो गए, पर आप परिवार से अलग-अलग हो गए।
आपकी माँ कहीं और रहती है, आपके पिताजी कहीं और रहते हैं, बहू बेटा कहीं और रहते हैं, है ना, एक कहीं अमेरिका में है। घर में माता पिता तो हैं जो सीना ठोक ठोक के कहते हैं कि हमारे बेटे इतनी बड़े बड़े पद पर हैं, और अटैक पड़ जाए रात को तो कोई संभालने वाला नहीं है, अस्पताल ले जाने वाला नहीं है। है कोई क्या? बेटा बहू तब आते हैं जब आप चले गए दुनिया से। कई बार तो कई बेटे बहू जब आते हैं कि मोहल्ले पड़ोसियों ने मिलकर जला भी दिया, अब से उठाओ नहीं में आ जाएंगे। कब पहुंचे कि जो उनका बेटा खड़ो है, जो कुर्ता पजामा पहने, यही बेटा है, इसका 80 लाख का पैकेज है, आज पिताजी की मिट्टी में भी नहीं आ पाया। 50 लाख का पैकेज है, कंधा भी नहीं दे पाया। तो पिताजी गलती किसकी, बेटे की कि पिताजी की? क्यों भेजा, क्यों भेजा? डिग्री दिलाओ और उनसे कहो बेटा तुझे नौकर नहीं बनाना चाहता हूं मैं, डिग्री इसलिए दिला दी है कोई ये ना कहे कि बाप ने बच्चे को पढ़ाया नहीं, इसलिए मैंने तुझे पढ़ा दिया, डिग्री दिला दी, अब मुझसे पैसा ले या बिजनेस कर और तू दूसरों को नौकरी दे, क्योंकि हम महावीर के भक्त हैं। हम महावीर के भक्त हैं बेटा, अपन नौकरी नहीं करते। मैं छोटा सा उदाहरण बताऊं, मेरे दोस्त का स्कूल था, तो दोस्त बोला यार एक काम कर, एक सब्जेक्ट है तू पढ़ा दिया कर, एक घंटे का समय निकाल, क्या दिक्कत है? तो मैं पढ़ा दूंगा, क्या दिक्कत। तो मैं जाके चला जाता था एक घंटे के लिए, पढ़ा जाता स्कूल में। अब वो एक दिन बच्चे लोग जो रोज़ देखते थे तो सर सर सर, तो एक दिन पिताजी के साथ में दुकान पे बैठा हुआ था, तो कुछ बच्चे वो ही आ गए स्कूल के, बोले सर सर। तो पापा की खोपड़ी घूमी, बोले सर। बच्चे से पूछा सर कैसे हो गए तुम्हारे? बोले पढ़ाते हैं हमको स्कूल में, टीचर है हमारे। पिताजी ने क्लास लगाई मेरी, अबे नौकर कितने पैसे मिलते तेरे को, कितने मिलते, चल वहाँ से मुझसे ले, डबल ले, चल यहाँ का नौकरी कर, अब हमारी दुकान में ही ना कटवा रहा है, दूसरे क्या नौकरी करेगा। अरे हमारे यहाँ खुद नौकर लगे हुए हैं काम पे, 50 नौकर काम कर रहे हैं हमारी दुकान पर, और तू दूसरे क्या नौकरी कर रहा है, छोड़ यहाँ से। टाटा मैं वहीं छोड़ के भैया मैं नहीं पढ़ा पाऊंगा। मेरे बोले हमने नौकर को पैदा नहीं किया है, हमने सुंदर सलोने बेटे को पैदा किया है, तू नौकर बन के रहना चाहता है, हट टाट। ऐसी सोच हर पिता की होना चाहिए, हर माँ की सोच होना चाहिए कि हम बेटा पैदा कर रहे हैं, नौकर नहीं, मालिक पैदा कर रहे हैं, मालिक। ये मालिक है, उसके कान में नमोकार मत सुनाओ, उसके कान में सुनाओ तुझे मालिक बनना है, तुझे मालिक बनना है, तुझे मालिक बनना है, तुझे मालिक बनना है, ये सुनाओ। और कहना बेटा मालिक बन करके तुझे नौकरियां देना है, बेरोजगार, बेरोजगारों को रोजगार देना है, तू ऐसा मालिक बन के रहना। ठप्पे से बीएमडब्ल्यू में बैठ के निकलना, सारे जब तुम अपनी कंपनी में जाओ तो सारे एम्प्लॉय खड़े होकर कहें good morning sir, good morning sir, मेरा सीना चौड़ा हो जाएगा।
ये जितनी आप व्रत करते हो ना कल्याणक, पांच कल्याणकों के व्रत, नमोकार के व्रत, रोहिणी के व्रत, अरे व्रत क्या व्रत करो, ऐसा व्रत करो कि हे भगवान, एक तो मुझे स्त्री बनाना मत, एक तो स्त्री ना बनूं पुरुष बनूं, एक तो स्त्री बनाना मत, और कर्म योग से स्त्री बनना पड़े, बच्चे पैदा करना पड़े, तो मेरी गर्भ से, मेरी कोख से ऐसा बच्चा पैदा होना चाहिए, ऐसा बच्चा पैदा होना चाहिए जिसे देखकर दुनिया गर्व से कहे कौन इसकी मां है, कौन इसकी मां है भाई। कितने अच्छे संस्कार हैं, कितनी अच्छी सोच है, कितने अच्छे विचार हैं। ऐसा बच्चा पैदा करो कि जिसको देख करके जिस सभा में चला जाए, उसके चरित्र को देख करके, उसके व्यक्तित्व को देख करके पूरी धर्म सभा खड़ी हो जाए, फलाना व्यक्ति आया भैया और ताली बजाए, है ना। ऐसा बच्चा पैदा करो। ऐसा बच्चा पैदा मत करो कि जो कहीं कहीं पहुंच जाए तो लोग देख के कहें वही है, या कोई ऐसा ना कहे, ये सोचो, है ना। ऐसा बच्चा पैदा करो जिससे तुम्हें उसके साथ चलने में गर्व पैदा हो, अपने बेटे का नाम बताने में गर्व पैदा हो। ऐसा काम करो उस बच्चे से, ऐसी काम ना करो भगवान से। तीर्थ पे जाओ तो यही कहो कि भगवान ऐसा बच्चा पैदा होना चाहिए। पंडित जी गलत कह रहा हूं क्या? बताओ। आज ये पंडित जी को इनकी माँ ने संस्कार दिए, ज्ञान दिया, शास्त्र पढ़वा दिए, तो आज देखो वो पंडित जी को महाराज जी आ जाएं, चाहे विद्यासागर जी महाराज आ जाएं, चाहे विराग सागर जी महाराज आ जाएं, चाहे विश्व सागर महाराज आ जाएं, चाहे Viharsh Sagar महाराज आ जाएं, पंडित जी भी यहीं मंच पे बैठेंगे। कहते हैं, कहते हैं महाराज, तो ऐसे संस्कार दो। तो इसलिए फिर जो सूत्र को याद करो, कौन सा सूत्र है वो? संक्लेशता मनसा मुक्ता। चलो एक सूत्र बात करते हैं आपसे, ठीक है ना? बुरा तो नहीं लग रहा है ना? लगे तो बता देना, और लगे भी तो मुझे क्या। देखिए एक सूत्र है, आपके पास भगवान ने पैसा दिया, ठीक है ना, मान लो दिया है, जिनको दिया है तो दिया ही है, जिनको नहीं दिया है तो मान लो दिया है, ठीक है ना। आप दस बीस पचास करोड़ के आसामी हैं, ठीक है ना, तो आपके पास दो ऑप्शन है कि नहीं? दो ऑप्शन है कि नहीं? बताओ काला जी, कितने ऑप्शन है? दो के एक, एक काला है ऑप्शन, एक गोरा है, है ना, दो ऑप्शन है। जिनेंद्र कुमार जी, पवन जी, दो दिन की छुट्टी लेके, बिना छुट्टी लेके गए थे, गायब। दीपक भैया, जिन जिन के पास पैसा है उनके पास कितने ऑप्शन है? भाई पत्रकार बंधु जो हमारा क्या नाम भैया का, क्या ऑप्शन है वो, है ना? या तो खाओ पियो मस्त रहो पढ़ाओ, है ना, एक तो ये हो गया। और दूसरा रिजर्व डाल दो, रिजर्व कर दो आगे के लिए। तो एक व्यक्ति क्या करता है, बाहर नहीं खाता है, खाता तो घर में ही है, दाल रोटी चटनी रोटी खाता है, पर जब कभी कोई पंचकर्णक होता है तो कहता है सौधर्म बनने का सौभाग्य लिया है मैंने, कहता है भगवान बन, भगवान के माता पिता बनने का सौभाग्य लिया है मैंने, मैंने मंदिर बनाने का सौभाग्य लिया है, मैंने मूर्ति स्थापित करने का सौभाग्य लिया है, मैंने मंदिर का शिखर बनवा दिया, मैंने वेदी बनवा दी, उसमें खर्च, पैसा खर्च किया है। और एक ने क्या किया है, छप्पन में जा कर के और सराफा में जा कर के बीवी का बच्चों का दिल जीता है खिला खिला करके, और पैसा खर्च में खर्च कर दिया। सुंदर सुंदर गाड़ी ला करके, सोना दिला करके, आभूषण दिला करके, साड़ियां दिला करके, क्योंकि बीवी खुश होगी इस भाव के लिए, बीवी खुश होगी, बच्चे खुश होंगे कुछ सालों के लिए। पर जो तुमने मंदिर में खर्च किया है, जो तुमने मंदिर में लगाया है, जिस अच्छे काम में लगाया है, ये भाव भी खुश, अगला भाव भी खुश, ये भाव भी खुश और अगला भाव भी खुश। अगले भाव में भी राज करोगे और इस भाव में भी राज करोगे। आज देख लो, जो व्यक्ति खूब उड़ाता हो पैसा गाड़ी में, बंगले में, इसमें, उसका सम्मान होता है क्या समाज में? कि भैया इनका सम्मान करो, लोग पूछे क्यों? सराफा में रोज बीस हजार रुपये खर्च करते हैं, ऐसा सम्मान हुआ किसी का आज तक? बताओ भाई, यस नो है? नहीं हुआ है? तुम्हारी बीवी पचास लाख का सोना घूम पहन के घूमती है, कभी सम्मान हुआ कि इनकी बीवी भैया पचास लाख का सोना पहन के घूमती है, सम्मान करो, इनका सम्मान करता है कोई? नहीं करता है। हैं? आप अपने करता क्या, रिश्तेदारों को खूब खिलाओ, रिश्तेदारों को खूब अच्छा अच्छा बना के खिलाओ, दामाद को खिलाओ, इसको खिलाओ, यहां वहां से ला के खिलाओ, कभी तुम्हारा सम्मान हुआ? नहीं हुआ। सम्मान किसका होता है? जिनके घर में चौके लगते रहते हैं, तो लोग कहते हैं इनका सम्मान। हम पूछते क्यों सम्मान कर रहे हो कमल जी? महाराज जी ये वो फैमिली है, कोई भी साधु आता है, कोई भी पंथ का साधु आए, कोई भी संत आए, चाहे वो पढ़ा लिखा हो, गोरा हो, काला हो, लंबा हो, गिट्ठा हो, ये सबका चौका लगाती हैं। ऐसा होता है कि नहीं होता है ना? बोले इनका सम्मान करो, इनने क्या किया? सौधर्म बने थे ये, फलाना मंदिर का पंजना हुआ था, ये सौधर्म बने थे। कब बने थे? अब सम्मान हो रहा है, अभी भी सम्मान हो रहा है। क्यों? इन अच्छे काम में खर्च, पैसा खर्च किया है। तो पैसे के दो ऑप्शन है कि नहीं? और क्या हुआ? सम्मान भी मिल रहा है और सौधर्म बनने से अगले भाव के लिए तुमने पुण्य इकट्ठा कर लिया।
जो सौ धर्मेंद्र बनेगा बोले एक भवतारी। जो सौ इंद्र बनता है बोले एक, एक भवतारी। बोले क्यों? बोले किसने इतना पुण्य इकट्ठा कर लिया, इतना पुण्य इकट्ठा कर लिया, भगवान बनने की मूर्ति को ही भगवान बनाने में जितनी भी क्रिया हुई, जितनी क्रिया होती हैं, सौ धर्मेंद्र बगल में खड़ा रहता है। कोई महाराज हो, कोई भी महाराज के सामने तो पंजाड़ा हो रहा हो, सौ धर्मेंद्र बिल्कुल पीछे पीछे बिल्कुल बगल में रहता है, उसको अलग नहीं बिठाया जाता। सोचो सौ धर्म बनने में ये फायदा है। तो इसलिए जितने धर्म के कार्य करने में हमें सम्मान मिलता है, साधु संत सम्मान देते हैं। भैया महाराज जी ये इन व्यक्ति से मिलो, ये हमारे समाज के वो हैं, बड़े दानी हैं, इन्हें ये दान किया, इन्हें वो दान किया, इन्हें वो दान किया, इन्हें मंदिर बनवा दिया, इन्हें मूर्ति स्थापित करवा दी। सोचो हुकुमचंद सेठ के राज में रहे रह रहे हो, हुकुमचंद सेठ को याद करो, आज इतने इतने काम करके गए हैं कि आज नहीं है तब भी जिंदा है। वो हमारे बीच में नहीं है, हमारे बीच में नहीं है, फिर भी जिंदा है। वो कहते महाराज ये समोसण का मंदिर किसकी देन है? बोले हुकुमचंद भारेल की। बताओ हैं और, और कौन कौन से मंदिर, मुझे तो पूरे नाम भी याद नहीं है ना। और क्या कहते हैं ये हुकुमचंद भारेल, ये सॉरी वो हुकुमचंद जी सेठ, उनके सोचो तो इतना करके गए, इसलिए नाम हो रहा है कि नहीं हो रहा है कि बताओ बेहर समाज प्रवचन दे रहे हैं तो हुकुमचंद जी का नाम इनकी लफ्ज से निकल रहा है। तो पैसे की पैसा दो जगह खर्च कर सकते हो ना, या अपने ऊपर कर लो या ऐसे काम जगह खर्चा करो कि सर साधु भी तुम्हारा नाम ले। अब जहां भी होंगे वो, जिस गति में भी होंगे, कहीं भी होंगे, वहां उनकी आत्मा में गुदगुदी मच रही होगी कि कोई याद कर रहा है हमको। महान भाव धन की दो गति। इसलिए आचार्य महाराज बोल रहे हैं कि जैसे पुण्य आपने पैसे को दो जगह लगाया, मैंने बताया ना, एक जगह वेस्ट गया, एक जगह वेस्ट गया, एक जगह वेस्ट और एक जगह वेस्ट। धर्म में लगाया तो वेस्ट और वैसे लगाया तो वेस्ट। कहाँ चला गया? छप्पन में कितनी खा के आ जाओ, सुबह कहाँ खाली करके आओगे? हैं कोई चार पांच फुट की है ना, कहीं जाओगे नहीं जाओगे? छह छप्पन वहीं निकलेगा। बताओ, छप्पन में जाओ चाहे समोसण में जाओ, और जो तुमने यहां करके जाओगे इसकी खुशबू महकेगी, खुशबू हर जगह खुशबू महकेगी। ये सूत्र है समझदारों के लिए। इसे कहा कि होशियार मत बनो बेटा, समझदार बनो। क्या बनो? समझदार बनो। क्योंकि अपन ध्यान रखें, जो जीवन मिला है ना, या तो कलेक्टर बन जाओ और नहीं तो क्या है, रिक्शा बना, रिक्शा चलाओ। क्यों रिक्शा चलाएं हम? दूसरे को, दूसरे का बोझा ढोएंगे क्या, है ना? अरे हम ऐसे काम करेंगे कि लोग रिक्शा तो छोड़ो, कंधे पे बैठाने के लिए तैयार है कि बैठो बैठाओ महाराज।
ऐसे काम करो, उसके लिए हमें जीवन मिला है। रोज सोचो कि मैं अपने जीवन को व्यर्थ में तो नहीं फेंक रहा हूं, व्यर्थ में तो नहीं खो रहा हूं। ये सोचो मैं सही दिशा में जा रहा हूं कि नहीं जा रहा हूं, ये सोचो। मैंने 25 साल लगा दिए ये सोच निर्णय लेने में, वहां जाऊं कि यहां जाऊं, वहां जाऊं कि यहां जाऊं, कौन सा ऑप्शन पकड़ूं, खुद पे करने वाला कि दूसरों के लिए करने वाला। मन ने कहा बेटा अगर पुण्य इकट्ठे अकेले इकट्ठा करना है और सबके साथ इकट्ठा करना है तो महाराज बन जाओ। क्या बन जाओ? महाराज बनोगे तो पुण्यशाली जीव, फिर महाराज बन करके पंचना करवाओगे तो पंचना करवाने का पुण्य, पुण्य भी तुम्हें मिलेगा। जितनी मूर्तियों को सूर्य मन दोगे उसका पुण्य मिलेगा। जितने इंद्रों को इंद्रा रानी बनाओगे उसका पुण्य तुम्हें मिलेगा। जहां जहां विधान करवाओगे उसका पुण्य तुम्हें मिलेगा। जिंदगी भर यहां से ही पुण्य लूटो, अपना भी लूटो, अपनी सामायिक करो, प्रतिक्रमण करो, स्वाध्याय करो, जाप करो, इसका भी पुण्य और वहां का भी पुण्य, सारा पुण्य इकट्ठा करो। बोले क्यों चाहिए इतना पुण्य? पुण्य फला अरहंता। क्यों चाहिए पुण्य? पुण्य फला अरहंता। बोलो एक बार, हाथ जोड़ो। सारे 10-20 सूत्र याद करवाई दूंगा पूरे चतुर्मास में। हाँ बोलो पुण्य फलः अरहंता। जो अरहंत है ना वेदी में, ये पुण्य से बनते हैं। इतना पुण्य इकट्ठा कर लिया उन्होंने। तो इसलिए कहा इतना पुण्य इकट्ठा कहाँ से करें हम? घर में रहोगे थोड़ा बहुत पुण्य मिलेगा, महाराज बनने से ज़्यादा यहाँ से पुण्य, यहाँ से पुण्य। बोले जैसे कर्म कांड में कर्म के लिए कहा गया कि कर्म कैसे आत्मा को जकड़ते हैं, तो बोले एक लोहे का गोला लाल कर करके भट्टी में और पानी में डाल दो तो वो गोला चारों तरफ से छिन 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 करता है। पंडित जी ये उदाहरण आया कि नहीं आया, है ना? तो बोले ऐसा, वो जैसे कर्म को ऐसे ही अपन के पास एक आत्मा, बोलो ऐसा करो, एक आत्मा, अच्छे से करो, सब लोग करो, बोलो एक आत्मा। इसके शत्रु कितने हैं? 148। कितने शत्रु हैं? कौन से हैं वो? कर्म रूपी कर्म सिद्धांत से 8 कर्म, और उनके जो बच्चे हैं उन बच्चों की संख्या मिलाकर के 148 लोग एक आत्मा फेस करेगी उससे। कर रही है आप लोगों की, करेगी नहीं कर रही है? तो एक आत्मा 148 लोगों के बीच में घिरी हुई, और इनसे बचने के लिए 3 लोग। अब बचने के लिए कितने लोग हैं? 3 ढाल, जिसे अपन ढाल कहेंगे, ढाल है ना। एक सूरवीर के हाथ में एक तलवार होती है, एक ढाल होती है। तलवार से दूसरे को और ढाल से खुद की रक्षा करने के लिए। वो 3 ढाल कौन सी हैं? देव, शास्त्र, गुरु।
बोलो देव, शास्त्र और गुरु, ये तीन कौन हैं? करो ऐसे तीन उंगलियां, करो तीन उंगलियां ऐसे, सबकी तीन उंगलियां होना चाहिए। बोलो देव, शास्त्र, गुरु, ये तीन कौन हैं? उन 148 लोगों से बचाने के लिए ये तीन हैं, मोदी जी नहीं बचाएंगे, ये ध्यान रखना। ना सोनिया गांधी बचाएंगे, ना राहुल गांधी बचाएंगे, ना कोई पार्टी, ऐसी कोई पार्टी में कोई व्यक्ति नहीं है जो तुम्हारी 148 लोगों से तुम्हारी रक्षा कर सके, क्योंकि वो 148 लोग ऐसे हैं दिखाई देते नहीं हैं। कैसे हैं वो लोग? 148 दिखाई देते नहीं हैं।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे दिगंबर जैन समाज सामाजिक संसद इंदौर कीर्ति स्तंभ, Digambar Jain social group federation Indore region, Shri Digambar Jain Panch Lashkari Goth trust, Modi ji की नसिया, बड़ा गणपति इंदौर।
प्राचीन श्री अग्रवाल दिगंबर जैन पंचायत रजिस्टर्ड धर्मपुरा दिल्ली। महामंत्री श्री विजेंद्र जैन, कोषाध्यक्ष श्री शेखर जैन, प्रधान श्री चक्रेश जैन, सचिव श्री नीरज जैन, मंदिर मैनेजर श्री पुनीत जैन।
जैन आगम के अनुसार क्या है उचित और क्या है अनुचित? क्यों होता है हमारे कर्मों का प्रतिकूल प्रभाव? हमारा गलत आचरण क्यों बनता है हमारी सुख शांति में बाधक? जीवन के गूढ़ प्रश्नों और धार्मिक जिज्ञासाओं के सरल समाधान के लिए देखिए परम पूज्य तीर्थ रक्षक शिरोमणि वात्सल्य मूर्ति राष्ट्र संत आचार्य श्री 108 Viharsh Sagar Ji Maharaj के जिनवाणी चैनल पर प्रतिदिन रात्रि आठ बज के बीस मिनट पर प्रसारित होने वाले Mangal Pravachan एवं प्रत्येक शनिवार और रविवार को प्रसारित होने वाला विशेष कार्यक्रम आखिर ऐसा क्यों। यदि आपके भी मन में कोई प्रश्न है, किसी भी प्रकार की जिज्ञासा है, तो आप भी कार्यक्रम के दौरान टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होने वाले हमारे नंबर nine eight one eight double six three seven six five पर हमें व्हाट्सएप करें या अपनी जिज्ञासा एवं प्रश्न को हमारे पास टाइप करके भेजें। पूज्य आचार्य श्री जी द्वारा आपका मार्गदर्शन अवश्य किया जाएगा।